बॉलीवुड स्टार शाहरुख खान ने शुक्रवार को अपने अगले एक्शन फिल्म जवान का टीजर रिलीज कर अपने फैंस को एक बड़ा सरप्राइज दिया, जहां इटली फिल्म्स के साथ एसआरके की पहली झलक देखने के लिए लोग उत्सुक हैं। वहीं नेटिजन्स को फिल्म में खान के लुक के साथ 1990 के Hollywood film डार्कमैन की कॉपी का पूरा टीजर मिला। टीजर में खान खून से लिथपथ है और घायल नजर आ रहे हैं और उनका पूरा चेहरा पट्टियों से लिपटा हुआ है। शाहरुख खान का नया रिलीज रूप अब सोशल मीडिया पर सुर्खियां बटोर रहा है। एक्टर लियाम निसान ने डार्कमैन में विस्टन विस्तालिक नाम के वैज्ञानिक का किरदार निभाया था, जहां वो खुद पर एक्सपेरिमेंट करते हैं और जिसके दौरान एक विस्फोट होता है और वो घायल हो जाते हैं। अपने चोटों से प्रेरित होकर वो डार्कमैन बन जाते हैं। जैसे ही टीजर ऑनलाइन सामने आया, इंटरनेट यूजर ने बॉलीवुड के कॉपी संस्कृत पर ट्विटर को मीम्स और जोक से भर दिया। यहाँ कुछ कमेंट्स देखिए। एक और बॉलीवुड कॉपी यहाँ है, जवान डार्कमैन से कॉपी की गई है। डार्कमैन को कॉपी कर दिया लगता है। मूवी का नाम जवान है, लेकिन ओरिजिनल फिल्म बूढ़ी हो चुकी है। फिल्म के बारे में बात करते हुए शाहरुख खान ने कहा, जवान एक यूनिवर्सल स्टोरी है जो लैंग्वेज, ज्योग्राफी के सितारों से परे है और सभी के एंजॉय के लिए है। इस अनोखी फिल्म को बनाने का क्रेडिट इटली फिल्म्स को जाता है, जो मेरे लिए भी एक शानदार अनुभव रहा है, क्योंकि मुझे एक्शन फिल्म पसंद है। टीजर बस शुरुआत है और आने वाले समय की एक झलक देता है। हालांकि फिल्म का प्लॉट अभी तक सामने नहीं आया है, लेकिन आपका इस बारे में क्या कहना है हमें कमेंट्स में बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Friday Films को।